एपिसोड नंबर 359 की स्टार्टिंग होती है और तभी अचानक ज्वेलिंग के सामने एक कार आकर रुकती है और उसके अंदर वानबई होती है और वो चांगव्यान से कह रही होती है, चांगव्यान, ये सब तुम्हारी गलती है, तुम्हारी वजह से मैं लेट हो गई, तुम ये बात जानते थे कि मुझे प्रेस कॉन्फ्रेंस में जाना है। तब चांगव्यान कहता है, कोई बात नहीं वानबई, वैसे अभी वो सब खत्म नहीं हुआ है और अगर वानबई तुमको चलने में दिक्कत हो रही होगी तो मैं तुमको वहाँ तक ले जा सकता हूँ। तब वानबई कार से बाहर निकलती हुई कहती है, नहीं, इसकी कोई जरूरत नहीं है, मैं खुद चल कर जा सकती हूँ। और वहीं वानबई के पैर कांप रहे होते हैं और फिर चांगव्यान कार से बाहर निकलकर उसे पकड़ते हुए कहता है, प्लीज वानबई, मुझे तुम्हारी हेल्प करने दो। और फिर वानबई कहती है, बेहतर होगा चांगव्यान की बस तुम इस बात का ध्यान रखो कि आज कुछ भी गड़बड़ ना हो, नहीं तो फिर तुम कभी भी बेडरूम में नहीं आ पाओगे। तब चांगव्यान कहता है, ठीक है डार्लिंग, मैं इस बात का ध्यान रखूंगा। और वहीं खड़ा जुलिंग उन दोनों की ये सब बातें सुन रहा होता है और कहता है, जल्दी करो, प्रेस कॉन्फ्रेंस बस शुरू होने ही वाली है। तब वानबई कहती है, ठीक है डैड, चलिए। और फिर जुलिंग चांगव्यान के शोल्डर पर हाथ रखते हुए कहता है, चांगव्यान खुद पर संयम रखना तुम्हारे लिए अच्छी बात है। ये सुनते ही वानबई ब्लश करती हुई कहती है, डैड। और फिर चांगव्यान कहता है, ठीक है मिस्टर जुलिंग, मैं समझ गया और मैं इसका ध्यान रखूंगा। और फिर सीन शिफ्ट होता हमें प्रेस कॉन्फ्रेंस दिखाई जाती है जहाँ पर ढेर सारे लोग आए हुए होते हैं और वहीं सुयू भी आते हुए कह रही होती है, वानबई बहुत ही ज्यादा स्ट्रगल कर रही है और कुछ ही समय में उसका अंत हो जाएगा। और वो ये सोचती है कि वो एक प्रेस कॉन्फ्रेंस रखकर सारी स्थिति को बदल देंगी, ये सच में कितना बेहुदा है। और वहीं उसके बाजू में खड़ा चैन उसे देख मन में कह रहा होता है, ये बेवकूफ लड़की ये बात नहीं जानती कि कुछ ही देर में उसका पर्दाफाश होने वाला है। और तभी वहाँ वो लोग एंटर होने लगते हैं और सभी लोग कहने लगते हैं, देखो मिस्टर ज्वेलिंग आ गए। और फिर तभी वानबई के पास ढेर सारे रिपोर्टर्स आ जाते हैं और उससे कहने लगते हैं, मिस वानबई, क्या आप मिस्टर चांगव्यान को धोखा दे रही है? वैसे मिस्टर चेन के साथ आपका क्या रिश्ता है? और फिर दूसरी रिपोर्टर कहती है, मिस वानबई, ऐसा कहा जाता है कि आप मिस्टर ज्वेलिंग की नाजायज बेटी हो और मिसेस पेलन को जेल में डाल दिया गया है और मिसेस मेई की मृत्यु हो चुकी है, वो भी इस कारण क्योंकि आपने उन्हें धमकाया था, वो भी प्रॉपर्टीज अपने नाम करने के लिए। प्लीज मिस वानबई, हमको जवाब दीजिए। और फिर चंगवन गुस्से से उनसे कहता है, तुम लोग दूर हो जाओ। और उसे ऐसा कहता देख सारे रिपोर्टर्स घबरा जाते हैं और पीछे हट जाते हैं। और फिर चंगवन वानबई का हाथ पकड़ते हुए कहता है, चलो वानबई स्टेज पर चलते हैं। और वहीं सुयो ने वहाँ देख कहने लगती है, अरे नहीं, यहाँ पर चंगव्यान भी आया है, ऐसा कहा जा रहा है कि वानबई ने चंगव्यान को धोखा दिया है, लेकिन अभी भी चांगव्यान उस पर इतना भरोसा क्यों कर रहा है भला। और फिर चेन कहता है, सुयू, ऐसा लगता है कि तुमने चांगव्यान को वानबई के प्रति जो प्यार है उसको कम आका। और फिर सुयू कहती है, यहाँ पर वो एकमात्र पर्सन है जो कि वानबई पर भरोसा करता है, लेकिन इसका कोई फायदा नहीं है क्योंकि पूरी दुनिया वानबई पर भरोसा नहीं करती और वानबई बिल्कुल भी मेरा पासा नहीं पलट सकती। और गाइस, इसी के साथ एपिसोड नंबर 359 यहाँ एंड होता है। पसंद आया तो लाइक एंड सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं आपको जल्दी नेक्स्ट एपिसोड में।